हेलो दोस्तों, प्लस वन के यूट्यूब के वीडियोस में आपका स्वागत है। आई होप कि मेरे वीडियोस आपको पसंद आ रहे हैं। दोस्तों, आप मुझसे कई सारी सोशल मीडिया वेबसाइट्स के जुड़ सकते हैं, जैसे कि फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम, व्हाट्सअप और हमारी अपनी वेबसाइट www.pluspointonline.com। ये सब माध्यमों के जरिए आप मुझसे जुड़ सकते हो। जानकारी के लिए बता दूं, हम लोग ने कई सारे ऑनलाइन कोर्सेज स्टार्ट किए, जिसमें electronics, laptop repairing, mobile repairing, computer hardware, electrical, embedded systems, Arduino programming, AutoCAD programming, DTP, graphic designing, computer software, mobile repairing, Tally, advance Excel, induction repairing जैसे कई सारे कोर्सेज शुरू कर दिए और भी बहुत सारे नए नए कोर्सेज शुरू करने वाले हैं। ये सब कोर्सेज करने के लिए खाली मोबाइल में एक ऐप डाउनलोड करना है, plus point training नाम का, जिसके ज़रिए आप आसानी से कोर्स कर सकते हो। यदि आप कंप्यूटर या laptop के ज़रिए करना चाहते हैं तो www.pluspointonline.com ये वेबसाइट में आप विजिट करके ऑनलाइन कोर्सेज आसानी से सीख सकते हो। अधिक जानकारी के लिए दिए आप नीचे दिए व्हाट्सएप नंबर पे हाई का मैसेज डाल दीजिए तो पूरी जानकारी आपको व्हाट्सएप के माध्यम से मिल जाएगी। चलिए टाइम वेस्ट ना करो तो आज के टॉपिक को शुरू करते हैं। आज का जो टॉपिक है वो है laptop motherboard के ऊपर। हालांकि laptop जो है उसकी शुरुआत कहाँ से हुई, उसकी हिस्ट्री इस, इस वीडियो में आपको थोड़ी सी बताने वाला हूँ। इसके अलावा laptop के अंदर जो कॉमन फॉल्ट आता है उसके बारे में थोड़ा सा डिस्कस करूँगा। laptop के motherboard में मेन चीज़ें क्या क्या होती है और laptop का motherboard कैसे काम करता है, उसका वर्किंग प्रोसेस क्या रहता है, वो टॉपिक्स, इतने टॉपिक्स मैं इस एक वीडियो के अंदर मैं कवर अप करने वाला हूँ। तो ध्यान से देखना और याद रखना कि लाइक और शेयर करना ना भूले वीडियो को, और कमेंट में ज़रूर लिखना है कि वीडियो आपको कैसा लगा। तो चलिए टॉपिक की शुरुआत करते हैं। आपने देखा रहेगा इस प्रकार का laptop, राइट? देखा है? नहीं देखा रहेगा ऑफकोर्स, क्योंकि ये laptop बहुत ही पुराना laptop है। ये laptop की पहली वर्जन्स जिसको हम लोग बोल सकते हैं। हालांकि जब भी पहली टाइम computers आए थे और लोगों ने सोचा कि कोई laptop जैसी कोई चीज़ बनाई जाए, एक कंप्यूटर ऐसा बनाया जाए जिसको हम लोग किधर भी लेके जा सके, तो वो उस ज़माने का laptop है। ये पूरी केसिंग के जैसा, यानी कि बैग के जैसा अपने laptop आता था, जिसमें स्क्रीन की साइज़ बहुत ही छोटी थी। इसके बाद थोड़े थोड़े इनोवेशंस हुए, laptop की साइज़ और छोटी कर दी गई, स्क्रीन की साइज़ थोड़ी सी बढ़ा दी गई और थोड़े इनोवेशंस हुए जिसके अंदर laptop कुछ इस प्रकार से दिखते हैं, जिसमें टीवी जैसा स्क्रीन था laptop के अंदर। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि फ्लॉपी डिस्क के बहुत बड़े-बड़े पोर्ट्स हैं, यानी कि बड़े-बड़े पैनल्स हैं फ्लॉपी डिस्क के लिए, क्योंकि उस ज़माने में हार्ड डिस्क जैसी कोई सिस्टम नहीं थी, तो लोग फ्लॉपी से ही डेटा ट्रांसफ़र करते थे, फ्लॉपी के अंदर ही डेटा स्टोर किया जाता था। तो उस ज़माने का ये laptop है। फिर धीरे-धीरे उसके अंदर कुछ प्रिंटर्स भी अटैच होने लगे। धीरे-धीरे एप्पल ने, यानी कि मैकिनटोश ने एक नया एप्पल कंप्यूटर निकाला, एप्पल laptop निकाला बेसिकली। वो इस प्रकार से दिखता था जिसमें माउस भी इंक्लूडेड था। इसके बाद आपको इस प्रकार से laptop भी नज़र आएंगे जिसमें सीडी रोम, फ्लॉपी डिस्क और थोड़ी नीचे से अगर आप साइज़ की बात करें तो बहुत ही जाड़ा laptop था, क्योंकि इसमें motherboard जो है ड्यूअल लेयर उसके मदरबोर्ड्स इस्तेमाल करते थे, दो दो मदरबोर्ड्स एक ही laptop में यूज़ किया जाते थे। हालांकि ये लैपटॉप्स की बात करें तो इसमें पीछे की तरफ से लेकर आगे तक पूरा सर्किट्स बोर्ड आते थे और यहाँ पे इस प्रकार से पीछे ना करते हुए उसी के अंदर आपको पूरा सर्किट इंट्रोड्यूस कर दिए गए थे। इसके बाद आप देखोगे तो और थोड़ा सा पतला कर दिया गया laptop के अंदर, साथ ही साथ उसके अंदर स्पीकर्स भी इंक्लूड कर दिए गए थे।
ये कॉम्पैक्ट का बहुत ही जूना वर्जन है, हालांकि इसके बाद और थोड़े इनोवेशंस हुए और इस टाइप में लैपटॉप्स अभी आ रहे हैं आपके पास, राइट। अभी आपके पास जो लैपटॉप्स दिखाई दे रहे हैं वो इतने स्लिम्स, हालांकि इससे भी ज़्यादा स्लिम्स यानी इस प्रकार के लैपटॉप्स आपको अभी नज़र आते हैं, ओके, जिसमें स्क्रीन की साइज़ भी काफ़ी बढ़िया रहती है, क्लियरिटी भी काफ़ी अच्छी रहती है, साथ ही साथ बहुत ही हल्के रहते हैं और आ, उसका जो बैकअप टाइम रहता है वो भी काफ़ी ज़्यादा रहता है, राइट। लेकिन इसमें भी अभी लेटेस्ट वर्जन आया कुछ इस प्रकार से, ये माइक्रोसॉफ्ट का प्रो लैपटॉप जिसको हम लोग बोल सकते हैं। इसके अंदर लैपटॉप और टैबलेट ये दोनों का कॉम्बिनेशन है। अगर आप इसको ध्यान से देखोगे तो इसके अंदर आप देख सकते हैं कि ये कीबोर्ड और माउस का पोर्शन यहाँ पे दिया है, हालांकि डिटैचेबल है, यानी कि ज़रूरत पड़ने पर इसको आप निकाल भी सकते हो, ज़रूरत पड़ने पर दोबारा लगा भी सकते हो और एकदम आसानी से चुंबक ही रहता है, चुंबक ही अपने आप चिपक जाता है तो ये ऑटोमेटिक वर्किंग करना शुरू कर देता है। और साथ ही साथ इसकी जो स्क्रीन रहती है वो भी टच स्क्रीन है, जिसको आप पेन से ज़रिए हाथ से ज़रिए भी ऑपरेट कर सकते हो। पेन के माध्यम से कई सारी चीज़ें आसानी से आप कर सकते हो। ज़रूरत पड़ने पर टैबलेट के जैसा भी काम कर सकता है और लैपटॉप के जैसे भी काम कर सकता है। ये आजकल का लेटेस्ट अभी ट्रेंड चल रहा है, राइट। तो ये जो लैपटॉप्स है, ये जितने भी लैपटॉप्स अब तक बताए उसमें क्या-क्या रहता है, तो जनरली अभी के जो लैपटॉप्स की बात करो तो उसके अंदर इतनी चीज़ें रहती है। ये लैपटॉप को खोल के बताया गया है, इसमें आप देख सकते हैं कि ये कीबोर्ड है, ये माउस है, यहाँ पे एसएसडी कार्ड है, यहाँ पे रैम का रैम कार्ड है, वाईफाई का कार्ड है, इसमें ये मेन उसका जो motherboard है, ये इसका हीटसिंक है, ये हीटसिंक फ़ैन है, कुछ पोर्ट्स है, ये बैटरी है, कुछ connectors है। तो इतनी चीज़ें हमारे लैपटॉप के अंदर रहती है। लेकिन इसमें सबसे इंपॉर्टेंट क्या रहता है, तो उसका motherboard. यस, ये उसका motherboard है। तो motherboard की बात करें तो सबसे ज़्यादा बिगड़ने वाला लैपटॉप में मेन चीज़ क्या रहती है, motherboard, और वही जनरली बिगड़ती है। क्योंकि एक नॉर्मल अगर मैं डेस्कटॉप की बात करूँ तो उसमें काफ़ी सारी चीज़ों के मतलब उसमें जगह जो रहती है बहुत अच्छी तरीके से रहती है, जबकि लैपटॉप के अंदर जगह की बहुत कमी रहती है। क्योंकि ये कॉम्पैक्ट बनाने के चक्कर में लैपटॉप के जो बोर्ड और छोटे और छोटे और छोटे करते गए, उसके अंदर जो मेन मदरबोर्ड्स के अंदर काफ़ी बदलाव करने लगे वो लोग। और ये motherboard ही रहता है कि जिसमें प्रॉब्लम आती है, और motherboard में अगर कोई भी दिक्कत आती है तो जनरली हम लोग जो है हमारे स्टूडेंट्स उसको आसानी से रिपेयर कर सकते हैं ऑनलाइन वाले, लेकिन जो लोग नहीं रिपेयर कर सकते वो लोग ज़्यादातर उसको रिप्लेस करने में ही ज़्यादा बिलीव करते हैं, राइट। तो ये motherboard में रहता क्या चक्कर है वो पहले हम लोग देख लेते हैं। तो ये है हमारा एक ओरिजिनल एक लैपटॉप का motherboard, ओके। अगर ध्यान से देखोगे यहाँ पे तो motherboard को अभी डिटेल से एक्सप्लेन कर रहा हूँ यहाँ पे। तो ये हमारा CPU सॉकेट है जहाँ पे हमारा CPU बैठता है। ये जो है हमारा वी जी ए आई सी जिसको हम लोग बोल सकते हैं या जी पी यू बोल सकते हैं, ग्राफिक आई सी बोल सकते हैं, उसके अंदर उसकी खुद की रैम यहाँ पे लगी हुई है जो कि ग्राफिक रैम रहती है। इसके बाद आप देख सकते हैं कि हमारा नॉर्थ ब्रिज है, ये साउथ ब्रिज है। इसके अलावा इसके नीचे की तरफ आप देखोगे तो आई ओ आई सी आपको मिल जाएगा। ये CPU के आजू बाजू जो उसका पावर सेक्शन है जिसको हम लोग वी आर एम सेक्शन बोलते हैं।
यहाँ पे इनपुट है पावर का, तो हमारा पावर रिलेटेड सब सेक्शन यहाँ पे रहेगा। यहाँ पे हमारे कुछ पोर्ट्स वगैरह तो उसके रिलेटेड आईसीज रहेगी यहाँ पे, ये उसके पावर सप्लाईज रहेंगे पोर्ट्स को। यहाँ पे चार्जिंग रिलेटेड पावर सप्लाई जो आपको यहाँ पे मिल जाएगी, चार्जिंग है, फिर रैम रिलेटेड पावर सप्लाईज वगैरह यहाँ पे मिल जाएगी। ये हमारा साटा connectors वगैरह यहाँ पे आपको मिल जाएगा। तो ये जो चीज़ें रहती हैं यहाँ पे, ये हमारे आमतौर पे हमारे मदरबोर्ड्स में उपलब्ध रहती है। ओके, इसके अलावा थोड़े और मदरबोर्ड्स देखें तो ये एक motherboard भी है। अभी आप यहाँ पे ध्यान से अगर देखोगे तो कुछ मदरबोर्ड्स में ऐसा बोला जाता है कि इसमें ग्राफिक इंक्लूडेड है, इसमें ग्राफिक इंक्लूडेड नहीं है। जैसे कि मैंने यहाँ पे बताया ग्राफिक के साथ में ये यहाँ पे motherboard में आया। कुछ कुछ motherboard में ग्राफिक नहीं रहता है तो यहाँ पे इस टाइप में पोर्शन रहता है, खाली रहता है, ब्लैंक रहता है। इसका मतलब है कि यही motherboard का इस्तेमाल वो लोग दूसरे लैपटॉप्स में भी करते हैं। अगर ग्राफिक चिप के साथ में रहेगा तो यहाँ पे ग्राफिक की आई चिप और उसके जो रैम वगैरह लगा के वो लोग देते हैं, जिसमें ज़रूरत नहीं रहेगा वो लोग नहीं लगाते हैं। ये मैन्युफैक्चरर डिसाइड करते हैं बेसिकली। आप जब ये खरीदते हो तो ये सब चीज़ों को आपको ध्यान में रखना ज़रूरी है। ये उसका रैम स्लॉट है, ये हमारा CPU सॉकेट है, ये हमारा नॉर्थ ब्रिज है। हालांकि अभी तो नॉर्थ ब्रिज और साउथ ब्रिज एक ही हो गया। ये हमारा लैन का कनेक्शन है, लैन सप्लाई है, यहाँ पे वीआरएम सेक्शन है, ये चार्जिंग का सेक्शन है, बाकी सब सेक्शन उसके नीचे की बाजू रह गए। ओके, तो ये laptop का जो बोर्ड है वो कुछ इस प्रकार से दिखाई देता है। और एक laptop के बोर्ड को स्टडी कर ले, थोड़ा सा लेटेस्ट प्रकार का है, ये आई सेवन का बेसिकली laptop का है, आई फाइव या आई सेवन का रहेगा। मैं परफेक्टली तो बिना देखे कुछ बता नहीं सकता, लेकिन आई फाइव या आई सेवन में से एक है। ओके, तो यहाँ पे आप देख सकते हो उसका वी आर एम सेक्शन है, ये ग्राफिक आई सी है उसका। ग्राफिक आईसी के बाद में ये सब जो है ग्राफिक की रैम है, ये कुछ वी आर एम सेक्शन का है, कुछ ग्राफिक आईसी को पावर सप्लाई के लिए दिया रहेगा। ये हमारा नॉर्थ ब्रिज और साउथ ब्रिज का अभी कॉम्बिनेशन जिसको हम लोग बोल सकते हैं वो है, और क्योंकि नॉर्थ ब्रिज नहीं रहता इसलिए साउथ ब्रिज ही बोला जाता है टेक्निकली तो इसको। ये हमारा आई ओ आई सी है, आई ओ चिप जिसको हम लोग बोल सकते हैं। ये हमारा रैम स्लॉट्स है, यहाँ पे कुछ कार्ड लगेंगे वाईफाई या उसके, और यहाँ पे हमारे कुछ पोर्ट्स है, ये उसके रिलेटेड सब आईसीज है। तो यहाँ पे इस प्रकार से ये पूरी चीज़ें लगाई गई है। आमतौर पे इसमें जो ज़्यादातर जो दिक्कत होती है laptop के बोर्ड में वो ग्राफिक आईसी ही ज़्यादा उड़ती है, या साउथ ब्रिज उठता है या आई ओ आई सी उठती है। ये जो मेन मेन अगर चिप उड़ गया ना तो जनरली कोई रिपेयर नहीं करता, उसको रिप्लेसमेंट करना ही आसान तरीका है। लेकिन इसके अलावा कुछ पावर रिलेटेड प्रॉब्लम हो गया, ज़्यादा हीटिंग का प्रॉब्लम हो रहा है, या कुछ चीज़ें नहीं चल रही है, कुछ कंपोनेंट्स काम नहीं कर रहे, तो इन चीज़ों को आप आसानी से रिपेयर रिपेयर कर सकते हो। तो ये हम लोग ऑनलाइन कोर्सेज में सिखाते हैं कि उन चीज़ों को आप कैसे रिपेयर कर सकते हो। ये सब चीज़ों को बोला जाता है चिप लेवल Repairing. और फिर ये जो आईसीज है वो कौन सी आईसीज है, कैसे काम करता है, इसमें पावर सप्लाई कैसे जाता है, ये सब चीज़ें हमको डिटेल में स्टडी करते हैं, तभी जाके ये सब चीज़ें समझ में आती है कि Repairing का प्रोसेस क्या है इसका। ठीक है, तो ये laptop के बोर्ड में ये सब चीज़ें रहती है। अभी laptop का बोर्ड एक्चुअल काम कैसे करता है, तो उसका पहले के जो जूने लैपटॉप्स के बोर्ड थे वो कुछ इस प्रकार से काम करते थे। हमारा CPU था, हमारा नॉर्थ ब्रिज था। नॉर्थ ब्रिज क्या करते थे तो हमारे ग्राफिक जो सेक्शन था और रैम का सेक्शन का ये दोनों को कंट्रोल करता था और CPU के साथ में कम्युनिकेशन करवाता था।
उसके बाद साउथ ब्रिज था। साउथ ब्रिज हमारा पीसीआई स्लॉट्स अंदर जो भी स्लॉट्स वगैरह रहेगा, ऑडियो पोर्ट्स रहेगा, लैन पोर्ट रहेगा, साटा पोर्ट रहेगा, यूएसबी पोर्ट रहेगा, आईओआईसीज का पोर्ट रहेगा, बायोस रहेगा, ये सब चीज़ों को कंट्रोल ये करता है साउथ ब्रिज। तो ये इसमें जो मेन चिप हो गई, ये तीन चिप हो गई, CPU, नॉर्थ ब्रिज और साउथ ब्रिज। देखो यहाँ पे अगर मैं बताने की कोशिश करूँ तो यहाँ पे देख सकते हैं, ये ग्राफिक आईसी हो गया, ये छोड़ दीजिए फिलहाल अभी, ये नॉर्थ ब्रिज हो गया, ये साउथ ब्रिज हो गया और आईओआईसी। आईओआईसी इसमें पीला फिलहाल पीछे की तरफ है, लेकिन लेटेस्ट में थोड़ा सा चक्कर अलग है। देखो मैंने लेटेस्ट में यहाँ पे क्या बताया, यहाँ पे CPU है, नॉर्थ ब्रिज है, सॉरी नॉर्थ ब्रिज नहीं है, ग्राफिक आईसी है, साउथ ब्रिज है और आईओआईसी है। तो ये मैंने जूने का स्ट्रक्चर बताया। लेटेस्ट में स्ट्रक्चर कुछ इस प्रकार से है। ये आई सेवन की फैमिली का मैंने बताने की कोशिश की है कि यहाँ पे समझो आई सेवन का प्रोसेसर है, ये खुद डायरेक्टली रैम को इंटरेक्ट करेगा, रैम के साथ में डायरेक्टली खुद इंटरेक्ट करता है। ग्राफिक आईसी रहेगा तो ग्राफिक कार्ड को सपोर्ट वही करेगा। अगर आप डेस्कटॉप motherboard की बात करें तो ग्राफिक पोर्ट जो रहता है, इसके बाद में पीसीआई एक्सप्रेस स्लॉट जो रहता है, वो सब कंट्रोल यही आईसी करता है। इसके बाद साउथ ब्रिज जो रहता है, ये जो रहता है हमारा SATA port, USB port, PCI express के जो छोटे छोटे पोर्ट्स है सिक्स बिट्स वाले, या आ, कुछ लैन connectors है, साउंड connectors है, बायो है, बायोस है, आई ओ आई सीज है, ये सबको कंट्रोल कौन करेगा? हमारा साउथ ब्रिज। जो पहले काम करता था वही काम करता है, खाली यहाँ पे हमारा जो CPU रहता है, अगर ग्राफिक चिप नहीं रहेगा तो ग्राफिक का भी वही खुद हैंडल करता है और रैम को भी वही खुद हैंडल करता है। नॉर्थ ब्रिज का काम अभी खुद के ऊपर ले लिया है, लेकिन आजकल जो है हम लोग इनबिल्ट ग्राफिक वाले ही कार्ड ज़्यादातर प्रीफर करते हैं और वही ज़्यादा ख़राब होते हैं, तो ग्राफिक चिप ग्राफिक के हमारे सब चीज़ों को कंट्रोल करती है। तो ये जो है स्ट्रक्चर आजकल के हमारे मदरबोर्ड्स का है। laptop रिलेटेड जो मदरबोर्ड्स के, इसमें मैंने आपको पूरी जानकारी देने की कोशिश की है। इसके अलावा अगर आपको कोई भी जानकारी चाहिए laptop के मदरबोर्ड्स के रिलेटेड तो आप मुझे इस नंबर के ऊपर व्हाट्सअप डाल सकते हो, और कुछ और एक्स्ट्रा जानकारी के लिए आप मुझे इस नंबर पे ईमेल आईडी या आप इस ईमेल आईडी पर मैसेज भेज सकते हो। आई होप कि आपको वीडियो समझ में आ रहेगा। शॉर्ट एंड स्वीट वीडियो था, और आपको और भी डिटेल अगर जानकारी चाहिए तो प्लीज़ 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 कमेंट में डालना मत भूलिए। आप कमेंट में लिखोगे तो वो इसके रिलेटेड ज़रूर वीडियो बनाऊंगा। इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिए। अगर आपने मेरी चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए इस वीडियो में इतना ही। Thanks for listening.